राधे राधे दोस्तों, दोस्तों माक मास की किष्टुपक्ष की चतोथी को सकर्चौत के रूप से जाना जाता है, सकर्चौत का ब्रत प्रमुक रूप से संतान की दिलगायों के लिए माताएं रखती हैं, सकर्चौत पर भगवार श्री गणीश का पूचन का रात्री में च तिलकुटा चौत यह तिलकुट की नाम से भी जाना जाता है। और किसी भी नए कारे की शुरुवात में, भागवान शिरी गनेश का अगर नाम नहीं लिया जाए, तो वह कारे भी पूरा नहीं होता। धार्मिक माननेताओं के अनुसार चतुती तिती पर जो भागवान शिरी गणेश का पूजन करते हैं, भागवान शिरी गणेश उन पर पसंद होते हैं और उनकी सभी मनों कामनाय पूर्ण कर देते हैं, भागवान शिरी गणेश को बिख्ण विनाशक कहा जाता है, भागवा सच्चे मन से भगवान शिरी गणेश का पूचन करते हैं भगवान शिरी गणेश उनके सभी रोग, शोग, कष्ट और दुख तरिदित्ता को हल लेते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको शास्त्रों में बताया गया भगवान शिरी गणेश को प्रसंद करने का ए भगवान शिरी गणेश की करपा से सभी प्रकार के कष्ट दुख दूर हो चाते हैं और बिग्ड़े काम भी बनने लगते हैं यह उपाए आपको चतूर्थी दिथी पर करना है यह उपाए आप चतूर्थी दिथी पर किसी भी समय कर सकते हैं लेकिए अगर यह उपाए काल के समय करेंगे तो ज्यादा उत्तम रही का क्योंकि गणेश चत्विथी के दिन भगवान श्री गणेश का पूजन दुपहर में और संध्या काल के समय ही किया जाता है उपाई कहने के रिए आप इस्नान करके सुच लान या पीले रंगे बस्तर धारन करें ध्यान रखें क काली रंग के बस्तर भूल कर भी ना पहने क्योंकि काली रंग के बस्तर भगवान श्री गणेश के पूजन में पहनना अशुब माना जाता है अब आप एक पात्र में थोड़े से पवित्र चावल ने पवित्र चावल यानि कि सावुच चावल जिने अक्षद भी कहा जाता है सावुच चावल पवित्र माने जाते हैं और तूटे हुई चावल अशुद माने जाते हैं और भगवान श्री गणेश की पूजन में तूटे हुए चावल इस्तमाल नहीं किये जाते। माननेता है कि अगर भगवान श्री गणेश को जो व्यक्ति तूटे हुए चावल अर्पित करता है, भगवान श्री गणेश उसकी पूजा को स्विकार नहीं करते। इसलिए आप चावलों को ध्यान से बीन कर साफ कर लें और सावुच चावल ही लें अब थोड़े से चावल आप लेकर इन्हें पानी से धू कर साफ कर लें अब चावलों को आप मंदिर में रखकर भगवान शरी गणिश के सामने आसन बिछा कर बैठ जाएं इसके बाद भग थोड़े से चावल रख दें सीधा दीपक जमीन पर ना रखें क्योंकि जमीन पर रखा हुआ दीपक अपूर माना जाता है अब भगवान शरी गणिश को सिंदूर से तिलक करें सिंदूर की लाली भगवान शरी गणिश को बहुत पसंद है भगवान शरी गणिश की प्रस होती है और आर्थिक छेत्र में चली आ रही परेशानियां दूर होती हैं धन का लाख होता है अब अब भगवान शरी गणेश को मुदक या लड़ू का भोग लगाएं मुदक और लड़ू भगवान शरी गणेश को बहुत प्रिय हैं अगर यह ना हूँ तो आप किसी भी रहे जते हैं तो उस प्लेट में आप भगवान शरी गणेश का भोग ना रखें क्यूंकि भगवान शरी गणेश के भोग में तुलसी जी नहीं दखी जाती ऐसे भोग को भगवान सीरी गणेश स्विकार नहीं करते। भगवाई शिरी गणेश को भूग लगाने के बाद आप थोड़ी सी पिसी हुई साफ हल्दी लें और उसे आप गीले चावलों में मिला लें चावलों को पीले रंगा कर दें क्योंकि भगवाई शिरी गणेश की पूजा में सफित रंगे चावल इस्तिमाल नहीं किये जाते हल्दी मिलाने के बाद आप थोड़े से चावल अपने राइट यानी की दाहिने हाथ में लें अब भगवाई शिरी गणेश के सामने एक खाली पातर रखें और इस मंतर का जाप करते हुए आप चावलों को भगवाई शिरी गणेश के सामने रखें खाली पातर में चढ़ा दें मंतर है इदम अक्षतम ओम गन गन पतें नमा मंत्र है इदम अक्षितम ओम गन गन पते नमा इस मंत्र का एक बार जाप करते हुए आपको यह चावल भगवान शरी गनेश के सामने रखे पातर में चढ़ाना है यानि कि भगवान शरी गनेश को चावल अर्पित करने हैं फिर आप दूसरी बार अपने हाथ में चावल लें फिर से इदम अक्षितम ओम गन गन पते नमा मंत्र का चाप करते हुए आप भगवान शरी गनेश को चावल अर्पित करें इस तरह से आपको तीन बार भगवान शरी गनेश को चावल अर्पित करने हैं भगवाई शिरी गणेश को चावल अर्पित करने के बाद आप भगवाई शिरी गणेश के इस मंत्र का 108 बाद जाप करें मंत्र है ओम शिरी गणेशाय नमा मंत्र का जाप करने के बाद आप भगवाई शिरी गणेश के आति करें इसके बाद आप हाग चोड़कर भगवान शिरी गनेश से अपनी सभी विग्न वाधाओं को दूर करने की प्रातना करें सभी कष्टों को दूर करने की प्रातना करें आपकी जो भी समस्या है परेशानी है वैसा भगवान शिरी गनेश को बताएं और अपनी मनुकामना पूर करने की प्रात्ना करने के बाद आपनी भगवान शिरी गणेश के जिस संदू से तिलक करा है उसे अपनी परिवार के सबी सदस्यों के भी तिलक करें इससे उन्हीं भी भगवान शिरी गणेश की कृप्रा प्राप्त होगी और भगवान जी को जो भोग लगाया है उससे प्रशाद के रूप में अपने परिवाज जहित करें करें इस उपाइई को करने से भगवाई शिरी गनेश की क्रपा प्राप्त होती है विग्ण हरता भगवाई शिरी गनेश अपने भक्तों के सब विग्णों को हल लेते हैं और चतुथी तिथी पर ब्रत रखने वालों को पूरे दिन कम से कम बोलना चाहिए और भोजन ग्रहन करते समय मौन ब्रत धारन करना चाहिए वाइना ब्रत का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता। चत्युथी दिथी पर जादा से जादा भगवाई शिरी गणेश का इस्मरण और पूचन करें। उन्हीं चत्युथी के दिन और रात में मंदिर में भगवाई जी के सामने ऐसे ही दखा रहने दें। दूसरे दिन सुभह उठकर इस्नानाधी करने के बाद आप इन चावलों को पक्षियों को डाल दें। दोस्तों, चत्युथी तिठी का ब्रत और पूचन चन्दिव के दर्शन और पूचन के बिना अथूरा रहता है। इसलिए चत्युथी तिठी पर भगवाई शी गणेश का पूचन करने के पश्चात रात्री में चन्दिव के दर्शन को अर्थे अवश्य ही दें। के लंबी आयू और बहतर भविश्य के लिए रखते हैं इसलिए अगर आपके बच्चे के बेटा हो या बेटी उनके बिभा में बिलंब आ रहा है किसी कारणवश बिभा नहीं हो पा रहा है तो माता को अपने बच्चे के बिभा की कामना से भगवान श्री गणेश को माल का पूचन अवश्य ही करना चाहें ऐसा करने से शीक्र विभा के योग बनते हैं पूचन करने के बाद ब्रत का पारण करने से पहले आपने माल पूए और जिस मिश्थान का भगवान श्री गणेश को भोग लगाया है उससे आप अपने बच्चे को खिलाएं जिसके विभ का में आ रही बिख्र बाथाएं दूर होते हैं और जल्द विभा के योग बनने लगेंगे दोस्तों चतुर्थी के इस पावन पर भगवान श्री गणेश की कृपा प्राप्त कहने के लिए इस आसान से उपाय को अवश्य करें इस उपाय को कहने से भगवान श्री लाइक करें हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंद्स और इस्तदारों में जादर से चादर श्यादर करें जिस से भधी इसका लाव उठा सके हमारी और फी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सबस्क्राइब करना ना मे civूल ए थैंक्स फूर वॉर्चिंग राधी राधी